अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। बच्चों, आज हम Class 5th का मैथ पढ़ेंगे, Magic Hexagon। ठीक है, तो हम देखेंगे इस तरह से हेक्सागन हम बनाएंगे। ठीक है, फिर उसके बाद एक सर्कल, एक स्क्वायर, एक सर्कल, एक स्क्वायर। तो अब जैसे मैं कुछ सर्कल में कुछ नंबर लिखता हूँ, कोई भी, जैसे 2 लिखूँगा, यहाँ पर 3 लिख देते हैं, यहाँ पर 4 लिख देते हैं, यहाँ पर 7 लिख देते हैं सर्कल में। यहाँ पर लिखूँगा मैं 5 लिखूँगा, यहाँ पर 6 लिख दूँगा, कुछ भी। तो अब इनको हमने क्या करना है, सॉल्व करना है। कहाँ से शुरू करें हम? अगर यहाँ 5 से शुरू करते हैं, 5 सेवन ज़ार थर्टी फाइव। इसमें टेबल आना ज़रूरी है, टेबल याद होना चाहिए। फिर इसके बाद ये दो हो गए, ये वाला हमारा स्क्वायर। अब इसकी और इसकी बारी है, सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट। अब इस 4 और 3 की बारी है, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व। अब थ्री टू ज़ार सिक्स, फोर, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, सिक्स फाइव ज़ार थर्टी। ठीक है, ये हमारा क्या हुआ, Magic Hexagon। अब एक और सिखाऊंगा ताकि आपको अच्छे से आ जाए। जैसे यहाँ पर पहले हम इस तरह से हेक्सागन बनाएंगे। हेक्सागन बनाने के बाद पहले एक सर्कल, उसके बाद स्क्वायर, उसके बाद फिर सर्कल, फिर स्क्वायर, फिर सर्कल, फिर स्क्वायर बनाएंगे, फिर सर्कल बनाएंगे, फिर स्क्वायर बनाएंगे, फिर सर्कल, फिर यहाँ पर स्क्वायर, यहाँ पे सर्कल, यहाँ पे स्क्वायर। शाबाश, ये बन गई हमारी हेक्सागन। अब इसमें हम करते हैं, हम लिखेंगे डिजिट जैसे यहाँ पर लिखेंगे सेवन, ये आपकी किताब पे भी है। यहाँ पे लिखेंगे टेन, यहाँ पर लिखेंगे सर्कल सर्कल में टू। अच्छा इसके बाद सर्कल कहाँ है? यहाँ पे, यहाँ पर लिखेंगे थर्टीन। फिर इसके बाद क्या लिखेंगे? स्क्वायर जो है उसमें हमने कुछ नहीं लिखना है, इसमें लिखेंगे फाइव इस सर्कल में। अब स्क्वायर है, स्क्वायर के बाद फिर सर्कल है, तो इसमें हम लिखेंगे फोर्टीन। ठीक है, अब हम करेंगे इसको सॉल्व। तो इसको अगर हम यहाँ से शुरू करें फाइव थर्टीन ज़ार, तो आपको तो पूरी तरह टेबल याद होना चाहिए। तो फाइव थर्टीन ज़ार हम लिखेंगे तो यहाँ पर आता है सिक्सटी फाइव। तो आपको आसानी के लिए मैं करूँगा इस तरह से मल्टीप्लाई थर्टीन इंटू फाइव। ठीक है, ये जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना आ जाएगा? Five three ज़ार fifteen, five one ज़ार फाइव प्लस वन कितने हुए? सिक्स। शाबाश, यहाँ पर कितने आ गए? Sixty five. अब इसके बाद थर्टीन को टू से करेंगे, है ना, टू थर्टीन इस तरह से थर्टीन इंटू टू कितने हुए? टू थ्री ज़ार सिक्स, टू वन ज़ार टू, कितने कितने आए यहाँ पर? ट्वेंटी सिक्स। शाबाश। इसके बाद टू को टेन से करेंगे, ten into two, two ten ज़ार ट्वेंटी, यहाँ पर कितना आया? ट्वेंटी। शाबाश। इसके बाद टेन को सेवन से करेंगे, टेन इंटू सेवन कितने आए? सेवेंटी। तो यहाँ पर कितना आया? सेवनटीन। इसके बाद सेवन को फोर्टीन से करेंगे, fourteen into seven, seven four ज़ार twenty eight, seven one ज़ार सेवन प्लस टू जो कैरी थे कितने हुए? नाइन। तो यहाँ पर कितना आ गया हमारा? नाइन्टी एट। ठीक है, तो यहाँ पर आ गया हमारा नाइन्टी एट। अब फोर ये हो गया। अब इसके बाद है फोर्टीन और फाइव, तो फोर्टीन अगर हमें टेबल याद नहीं है तो इस तरह से करेंगे, ये इजी मेथड है। Five four ज़ार twenty, five one ज़ार फाइव प्लस टू कितने हुए? सेवन। तो ये कितना आया? सेवेंटी। ये हमारा हो गया Magic Hexagon.
ठीक है, उम्मीद आपको समझ आया होगा। तो आप इस पर और घर में प्रैक्टिस करेंगे इसी तरह से हेक्सागन बना के, एक सर्कल एक स्क्वायर, फिर कोई भी बीच में इसमें आप डिजिट लिखेंगे कुछ, तो फिर उनको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये आ गया आपका Magic Hexagon. Thank you.